Hello everyone, welcome back to the Achiever Zone. आज पढ़ेंगे part six ratio and proportion का, और एग्जाम क्वेश्चंस होंगे उसी सीरीज पे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर भी कई सारे चीज़ें, कई सारे कॉन्सेप्ट्स आप लोग सीखेंगे और ये क्वेश्चंस एग्जाम पे लगातार रिपीट होते रहते हैं, तो ध्यान से समझिएगा। अब डिस्क्रिप्शन मेरा आप लोगों को पता है, आपके सामने स्क्रीन पे है, और यहाँ पर हम लोग बिल्कुल free of cost video provide कराते हैं आपको इस यूट्यूब चैनल पे। अब क्वेश्चंस भी होंगे, कॉन्सेप्ट्स भी होंगे, ध्यान से समझिएगा, करने का तरीका आपको पता है। और जिन्होंने क्वेश्चंस को बेसिक वे से नहीं सीखा है, मतलब जिनको बेसिक्स नहीं पता या बाकी इसके पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं, वो प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाकर ज़रूर पढ़ें। आपको सारे के सारे एक सीक्वेंस में वीडियोस मिल जाएंगे, आपको इधर उधर ढूंढना नहीं पड़ेगा और बाकी चैप्टर्स भी आपको वहाँ पर मिल जाएंगे, राइट। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं हम लोग। यहाँ पर पहला क्वेश्चन देखें, आपसे बोला गया सी जी एल सोलह मेन्स का क्वेश्चन है ये। Among 132 students of a certain school, एक स्कूल में 132 स्टूडेंट्स हैं। अब इस पे क्या होता है, 132 में ratio of successful to unsuccessful is nine is to two. तो जो 132 स्टूडेंट थे इनमें सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल का ratio नाइन टू हो गया। तो देखो 9 ratio सक्सेसफुल और 2 ratio अनसक्सेसफुल, टोटल कितना 11 ratio बनता है। तो ये जो 11 यूनिट टोटल है किसके इक्वल है, 132 के। तो कितने गुने पे गया, 12 गुने पे गया। ये बात क्लियर है। तो अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो सिंपल सी बात यहाँ पे समझ में आ जाती है कि डिस्ट्रीब्यूशन 9 ratio और 2 ratio किसके इक्वल होने वाला है, सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल का। तो आप यहाँ पर क्या बोल देंगे, 108 और यहाँ पर कितना 24। तो ये तो आपको डायरेक्टली स्टूडेंट्स मिल गए, यहाँ कुछ करने की नीड नहीं थी। क्वेश्चन ने जो स्टेटमेंट दिया था वो ही ऐसा था कि आपने डायरेक्टली यहाँ पर आंसर निकाल दिया कि भाई कितने बॉयज़ कितने गर्ल्स थे पहले, अभी आंसर नहीं आया है। 4 मोर स्टूडेंट हैज पार्ट्स, कह रहे हैं 4 और स्टूडेंट पास हो गए होते, तो इसका मतलब क्या है भाई, पहले 108 पास हो रहे थे, अभी अगर 4 और पास होंगे तो 112 पास हो जाएंगे। क्लियर है बात। अब एक बात ध्यान रखिएगा, अगर 112 पास हुए, 4 एक्स्ट्रा हो गया, तो ये जो फेल हो रहे थे उन्हीं में से 4 ऐसे होंगे जो प्रमोट हो गए और पास हो गए, मतलब ये वैल्यू अभी कितनी बचेगी, 20 बचेगी। तो find the ratio of successful to unsuccessful candidate, अभी सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल का ratio आप लोगों से यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है। अच्छा, अब थोड़ा सा चीज़ों को अगर आप यहाँ पर समझ लें तो आप चीज़ों को जल्दी से कर पाएंगे और अपना आंसर निकाल पाएंगे। अब 112 हो गया और 20 हो गया, इस तरीके से आप सॉल्व करके यहाँ पर इसका आंसर निकाल सकते हैं। क्लियर है। यहाँ तो कुछ आपको करना नहीं है, इजी क्वेश्चन है कि भाई पहले डिस्ट्रीब्यूट कर लिया, 4 और अगर पास हुए तो पास में बढ़ा और फेल वाले से ज़रूर कम हुआ होगा। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लें, 4 से कितने बार हो जाता है, 5 बार, फिर देखो 4 से कितने बार, 2 बार 8, 4 से 8 बार 32, ठीक है। तो twenty eight is to five ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक। तो एक क्वेश्चन ये ऐसा बन गया। अब इसी को करने के और कोई तरीके हो सकते हैं क्या?
आप करके देखिएगा, वैसे मेरे अकॉर्डिंग तो ये क्वेश्चन ईजी है, बहुत ईजी है, कुछ था ही नहीं इसके अंदर। अब यहाँ पर क्या होता है, कई बार क्या होगा कि क्वेश्चन देखो यहाँ पर ऑप्शंस अगर दे दे तो आप इसको ratio को छोड़कर क्या ऑप्शन से भी सेटिस्फाई कर सकते हैं। देखो लिखा हुआ कि ऑब्जर्व करें ऑप्शन से, बोला गया था कि टोटल स्टूडेंट कितने हैं, 132 हैं, सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल का ratio बताएं, और ऑप्शंस एग्जैक्ट वही लिए मैंने जो एग्जाम पे दिए गए थे, राइट। इसीलिए सी जी एस सी जी एल में क्वेश्चन उठाया है और पहले थोड़ा बेसिक से कराया ताकि आप समझ पाओ। अब देखो आ, मुझे पता है कि 132 स्टूडेंट्स टोटल हैं। अगर हम देखें इधर तो 14 और 3 मिला कितना होता है, 17 यूनिट होता है। 15 और 4 मिला कितना होता है, 19 यूनिट। 28 और 3 मिला कितना होता है, 31 यूनिट। और 28 और 5 मिला के कितना हो जाता है, 33 यूनिट। तो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान से देखिए, मुझे कुछ समझ में आ रहा था कि यहाँ पर जो 132 है, अगर मैं 19, 17, 31 इनमें से किसी से भी देखता हूँ तो ये जो पार्ट है ये आपका क्या होता है, फ्रैक्शन पे बन जाएगा। मीन्स टोटल अगर देखें 17 ratio इक्वल 132 के, तो लोग फ्रैक्शन पे आएंगे, पॉसिबल नहीं, क्योंकि स्टूडेंट कहाँ फ्रैक्शन पे पॉसिबल हो सकते हैं। 19 ratio 132 के इक्वल लिखा तो अभी भी फ्रैक्शन पे पॉसिबल नहीं। 31 ratio भी 132 के इक्वल करेंगे तो फ्रैक्शन अभी पॉसिबल नहीं। लेकिन 33 ratio से 132 को रिलेट करना पॉसिबल है क्या, देख लो पॉसिबल है। तो यहाँ पर आपने कहा कि भाई चार बार में हो रहा है, तो केवल ऑप्शन को देखकर भी हम ये आंसर कर सकते थे यहाँ पर कि भाई क्या बनना चाहिए था यहाँ पर। कैसे दिमाग आपका ऐसे वर्क करेगा, आप इसको कुछ ऐसे सोचेंगे कि सर अगर यहाँ 132 है तो ये 132 अगर हम ऑप्शन देखें तो तीन ऑप्शन तो ऐसे हैं जहां पर सम ही सेटिस्फाई नहीं करता, एक कंप्लीट मल्टीपल होना चाहिए ये उसका, क्योंकि पर्सन पॉइंट पे नहीं होते, पैसे होते कुछ और होता तो हम डिस्ट्रीब्यूट कर देते, पर्सन पॉइंट पे नहीं हो सकते, तो उसको ध्यान पे रखते हुए आपने तीन ऑप्शन एलिमिनेट कर दिया, जो बचा वो आंसर हो गया। सो देखने को क्या मिला कि मेंस में ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आप लोगों से, लगातार पूछे जाते हैं, जहां पर आप इस तरीके से माइंड लगा सकते हैं और प्रैक्टिस करिए तो आपको ये ऑप्शन देखने की आदत पड़ जाएगी। हमेशा जब भी कर रहे हो ना, क्वेश्चन पढ़ा करो, क्वेश्चन की लास्ट लाइन देखो और ऑप्शन को एक बार जरूर देखो। कई सारे क्वेश्चंस तो आपके ऐसे ही सॉल्व हो जाएंगे, क्वेश्चन को पढ़ा, लास्ट लाइन देखा, पूछा गया और ऑप्शन देखा, कई बार निपट जाएंगे ऐसे क्वेश्चन। अभी आपको दिखाऊंगा और भी आगे, तो ये तो समझ गए होंगे। नेक्स्ट और चीज़ें देखते हैं। अब ये देखो, एक क्वेश्चन इस टाइप के बहुत आते हैं और बहुत ईजी होता है, फिर भी पता नहीं क्यों स्टूडेंट्स को इसमें बहुत डाउट आता है। कह रहे हैं what should be added to each part of ratio three is to five. एक ratio है थ्री इज टू फाइव, कहते हैं इसके हर एक पार्ट पे क्या ऐड करें so that the new ratio becomes five is to six. अब यहाँ पर ये क्या है, ये ओल्ड ratio है और फाइव इज टू सिक्स की बात करें तो ये न्यू ratio है। आपसे कह रहे हैं दोनों में एक एक पार्ट में, पहले जो दिख रहा है ना थ्री इज टू फाइव और दूसरा फाइव सिक्स, जो मैंने इधर ऐड किया होगा वही मैंने इधर फाइव पे भी ऐड किया।
अब यहाँ पर ऐसा दिख नहीं रहा है, ratio का एक रूल होता है। रूल क्या होता है बताऊं, देखो अगर कोई कभी भी इस तरीके से ratio दिया है और आप इसके दोनों पार्ट पे इक्वल वैल्यू को ऐड करते हो या फिर सब्ट्रैक्ट करते हो, कोई ratio दिया है इसके दोनों पार्ट में इक्वल वैल्यू आप ऐड करते हो या सब्ट्रैक्ट करते हो अगर, तो आपका जो ratio है उसके अकॉर्डिंगली इंक्रीज होना चाहिए या डिक्रीज होना चाहिए। मतलब अगर वैल्यूज में चेंज सेम है, सिमिलर है, तो ratio में भी चेंजेस सिमिलर होने चाहिए, ratio भी बैलेंस दिखाई देना चाहिए। लेकिन आप देखो क्या हो रहा है, आपसे क्या कहा कि थ्री और फाइव इसके दोनों पार्ट में इक्वल वैल्यू ऐड करी, लेकिन अगर ratio वाइज देखें तो three to five two unit का इंक्रीज हुआ और five to six one unit का इंक्रीज हुआ है। तो ratio तो यहाँ पर भाई बैलेंस नहीं है, तो बैलेंस करना होता है। बैलेंस करने के तरीके कई सारे होते हैं। एक तरीका ये देखो, अच्छा तरीका है, जैसे थ्री फाइव है, थ्री और फाइव का डिफरेंस कितना है टू, फाइव और सिक्स का डिफरेंस देखो कितना है वन। आप केवल इस डिफरेंस को मैनेज कर दें, अपने आप आ जाएगा। अब देखो इधर टू है, इधर वन है, इक्वल करने के लिए आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आप यहाँ पर ये कहेंगे कि सर यहाँ पर क्या करें, वन में टू का मल्टीप्लाई करा दें, डिफरेंस इक्वल हो जाएगा। अच्छा टू का मल्टीप्लाई होगा तो पूरे में होगा, समझते हैं आप लोग इतना। तो ये टेन बन गया और ये बन गया ट्वेल्व। तो अभी देखें थ्री से टेन कितने का इंक्रीज होता है, सेवन का, और फाइव से ट्वेल्व भी कितने का इंक्रीज होता है, सेवन का। अभी आप देख पा रहे हैं कि मैं दोनों पार्ट पे इक्वल वैल्यू को इंक्रीज कर रहा हूं और ratio भी उसी के अकॉर्डिंगली आपका इंक्रीज हो रहा है। तो अब समझ में आया क्या होता है, कभी भी ratio दिखा है तो अभी देखो, अब अगर ratio बैलेंस हो गया है तो बैलेंस हो जाने के केस में क्या होगा, आप इस चीज़ को बहुत ही अच्छे से यहाँ पर देख पाओगे। क्या आपको ये दिखाई देगा कि जो इधर अगल बगल का डिफरेंस होता है यहाँ पर ये इक्वल हो जाता है, साथ ही साथ जो ऊपर नीचे का डिफरेंसेस होते हैं ये वाला पार्ट ये भी इक्वल हो जाता है। अगल बगल का डिफरेंस ऊपर नीचे का डिफरेंस इक्वल होते हैं। लेकिन ये मत समझ लेना कभी भी कि यहाँ पे सर अगर दो दो का डिफरेंस आ गया है तो ऊपर से नीचे भी दो दो का डिफरेंस आए, नहीं भाई ये जरूरी नहीं है। अगल बगल के डिफरेंस दोनों ratio में इक्वल होंगे तो बैलेंस है, ऊपर नीचे के डिफरेंस भी इक्वल होंगे। तो अगर कभी भी ऊपर से नीचे ratio इक्वल नहीं होता तो अगर आप साइड बाय साइड का ratio इक्वल करें वो हमेशा आ जाएगा। ठीक है, ये पार्ट समझ गए, यहाँ तो मेरे अकॉर्डिंग कोई डाउट नहीं होगा। तो ये एक मेथड समझ में आया। इसी को करने का एक और तरीका भी होता है, ठीक है, एक और तरीका भी है, वो क्या है, सबसे पहले जिनको थोड़ा क्लियर देखना हो स्टेटमेंट में तो इसको देख लें, स्क्रीनशॉट लेना हो स्क्रीनशॉट ले लें, और अगर चाहें तो आप इस चीज़ को यहाँ पर नोट कर लें कि क्या है कि ratio में सेम चेंज होना चाहिए। यहाँ पर ratio में अगर सेम नंबर ऐड या सब्ट्रैक्ट करें ratio दोनों पार्ट में तो चेंज भी सेम होना चाहिए। ठीक है, अब एक और तरीका इसका होता है, आप इसी को क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से भी कर सकते हैं। वो कैसे होगा भाई, जैसे समझो जरा, यहाँ पर सेवन निकाला ना आपने कि भाई सेवन ऐड करना चाहिए, तो देखो पहले ratio क्या था, थ्री से फाइव था ratio, और बाद का ratio क्या हो जाता है, फाइव से सिक्स। अब यहाँ पर क्या करो, सिंपली क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करा दिया करो, इधर से इधर और इधर से इधर। ठीक है, देखो भाई ये ध्यान रखना, ये क्या था, ये पहले वाली वैल्यू थी, थ्री से फाइव, और ये क्या है, बाद वाली वैल्यू है। अब आप यहाँ पर देखें क्या हो रहा है, सिक्स इंटू थ्री कितना होता है एटीन, और फाइव इंटू फाइव कितना होता है ट्वेंटी फाइव। क्लियर है बात? तो क्या पूछा गया, कितना बढ़ा दें, व्हाट शुड बी एडेड। तो अगर एटीन से ट्वेंटी फाइव होता है तो एटीन से ट्वेंटी फाइव कितने का इंक्रीज हुआ, सेवन का इंक्रीज होता है ना। तो अगर केवल पर्टिकुलर इस टाइप से क्वेश्चन आता है तो आप इसको यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कराएं, आप देख सकते हैं कम होने वाले केस पे भी दिख जाएगा। यहाँ पर एक चीज़ बता दूं, ये गलती मत करिए। कई बार स्टूडेंट क्या करते हैं, वो समझते नहीं है टाइप को, और जैसे मैंने बता दिया ना यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगा दो, तो अब वो कहीं पर भी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगाने लगेंगे। ऐसा नहीं होगा कि आप कहीं पर भी अप्लाई करते चले जाओ, जिसके लिए बना है वो चीज़ आपकी सेटिस्फाई होनी चाहिए, वो कंडीशन आनी चाहिए। जैसे इस कंडीशन पे कहीं पर भी अगर आता है तो आप इसको अप्लाई कर पाओगे। जो भी मैं कंडीशनल चीज़ें बताता हूँ आप कंडीशन के अकॉर्डिंग करोगे। तो कई बार स्टूडेंट कहीं पर भी अप्लाई कर रहे होते हैं, आपको उस कैटेगरी में नहीं आना, राइट। चलो एक जल्दी से करके दिखाओ क्वेश्चन, तुरंत आंसर आना चाहिए। ये देखो क्या है question, what should be subtracted from each part of ratio fifteen is to nineteen. एक ratio है फिफ्टीन इज टू नाइनटीन, इसके हर एक पार्ट पर क्या सब्ट्रैक्ट करें कि ratio three is to four हो जाए। अब कई लोग इसको कहेंगे कि सर आप इसको कर दें कौन से मेथड से, इक्वेट करके, और कई लोग कहेंगे सर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से कर दो। जो अच्छा लगे कर सकते हो। देखो फिफ्टीन इंटू फोर कितना होगा सिक्सटी, और नाइनटीन इंटू थ्री फिफ्टी सेवन, ठीक है। अब कितने की कमी आ गई, क्या बोला गया कितना सब्ट्रैक्ट करें, तो भाई अगर सिक्सटी से फिफ्टी सेवन पे आ रहे हैं तो कितने की कमी करेंगे, थ्री लेस करेंगे ना, तो तीन की कमी करेंगे। तो ये आपका यहाँ पर आंसर हो गया। क्लियर है, समझ पाए? बस इतना ईजी है क्वेश्चन, देख लो, बस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन है और देख डालो। अच्छा, इसी को अगर ratio बैलेंस करके करना चाहें तो आप इस तरीके से कर सकते हैं कि सर फिफ्टीन और नाइनटीन में देखें अगर तो क्या दिखाई देता है डिफरेंस एक का, और थ्री फोर में डिफरेंस कितने का, या सॉरी फिफ्टीन नाइनटीन फोर का डिफरेंस और थ्री फोर में एक का। इस डिफरेंस को बराबर कर देना है कि भाई यहाँ फोर था, यहाँ पर क्या था वन, तो बराबर करने के लिए फोर से मल्टीप्लाई, देखो हो गया। फिफ्टीन से कितना बना ट्वेल्व, कितने की कमी आ गई थ्री की, और दूसरी तरफ देखो नाइनटीन से कितना आ गया सिक्सटीन, तो यहाँ पर भी थ्री लेस हुआ। तो इस तरीके से आपने देखा कि जब ratio बैलेंस नहीं थे तो हमने इस तरीके से इसको सॉल्व किया। मेथड समझ गए, क्लियर है ना? यार मेन चीज़ समझो, ऐसे क्वेश्चन अब आए तो फंसने नहीं चाहिए। ईजी पार्ट है, बहुत ईजी पार्ट है जो आप अभी आपको बता रहा हूँ, ठीक है। चलो इसको करके दिखाओ। यहाँ पर क्या बोला गया आप लोगों से, two numbers are in the ratio five seven, दो नंबर है फाइव सेवन के ratio में, on decreasing each of them by forty, दोनों में चालीस कम किए तो new ratio become seventeen twenty seven. Ratio में क्या था फाइव और सेवन, हर एक पार्ट में कितना कम किया है फोर्टी, मतलब पहले पार्ट पे भी फोर्टी लेस किया और दूसरे पार्ट पे भी फोर्टी लेस किया। अब क्या होता है, नया ratio कितना बनता है सेवनटीन से ट्वेंटी सेवन। आपको पता है सब्ट्रैक्ट दोनों तरफ सेम किया तो ratio बैलेंस होना चाहिए। देखो भाई क्या हो रहा है, सेवनटीन से ट्वेंटी सेवन कितने का डिफरेंस टेन का, और फाइव टू सेवन कितने का डिफरेंस टू का। अब देखो इसकी को बैलेंस करना पड़ेगा टेन और टू, तो न्यूमरेट ऊपर वाले पार्ट में फाइव से मल्टीप्लाई, तो ये क्या बना भाई ट्वेंटी फाइव, इधर कितना बना थर्टी फाइव। अब देख लो ट्वेंटी फाइव से सेवनटीन कितने यूनिट की कमी आती है, एट यूनिट की। और इधर से भी अगर देखेंगे तो बैलेंस है, थर्टी फाइव से ट्वेंटी सेवन भी कितने यूनिट की कमी, एट यूनिट की। अब ये जो एट यूनिट है बराबर किसके हो जाएगा, फोर्टी के। तो वन यूनिट की वैल्यू कितने के बराबर हो जाएगी, फाइव यूनिट के। क्लियर है बात? अगर वन यूनिट बराबर फाइव के आ गया then find the difference of the numbers, numbers का डिफरेंस बताओ। अब भाई आप इसको सॉल्व कर चुके हैं, देखो डिफरेंस आप कहीं से भी ले लो, चाहे पहले दो का ले लो या बाद के दो का ले लो, सेम आएगा। तो दोनों का डिफरेंस कितना है यहाँ पर, दस, और दस यूनिट की वैल्यू कितनी है, दस यूनिट की वैल्यू अगर हम बात करें तो आप बोलेंगे कि सर एक यूनिट पाँच है तो दस यूनिट कितना हो गया, पचास। ये आपका इसका आंसर हो गया, राइट। ध्यान रखें जो डिफरेंस ऑफ नंबर्स होता है वो हमेशा सेम होगा, इसमें कोई भी चेंजेस कभी नहीं आएंगे, ठीक है। तो इस पर कभी भी कंफ्यूज आप लोग नहीं होंगे। समझ गए इस चीज़ को कि नहीं? तो ऐसे क्वेश्चन कभी भी आए तो भाई ratio की बैलेंसिंग समझिएगा, मैंने रोक के रखा था अभी तक, आपको आनी चाहिए कि ratio कब इंक्रीज करें दोनों पार्ट तो कैसे चेंज होगा, दोनों पार्ट डिक्रीज करें तो कैसे होगा, राइट। और मल्टीपल वेज हैं, जो आपको अच्छा लगे उससे आप लोग कर सकते हैं। अब एक ही क्वेश्चन देख लो, अ, बोला गया है shopkeeper sells three articles having CP in the ratio two three four. एक शॉपकीपर है थ्री आर्टिकल्स को सेल करता है जिनके कॉस्ट प्राइस का ratio टू थ्री फोर था, and cost price of each article is increased by rupees sixty. हर एक आर्टिकल के कॉस्ट प्राइस में सिक्सटी का इंक्रीज करते हैं। Then the new ratio becomes three four five, तो नया ratio होता है थ्री फोर फाइव। पहले ratio था टू थ्री फोर, तीन आर्टिकल थे ना, तो भाई ये आर्टिकल नंबर वन, ये आर्टिकल नंबर टू और ये आर्टिकल नंबर थ्री। फिर बोला गया है कि नया ratio क्या बनता है, थ्री फोर फाइव। कब बनता है, जब हम हर एक में साठ बढ़ाते हैं, सिक्सटी का इंक्रीज। देखो टू से थ्री कितना बढ़े, वन ratio, थ्री से फोर कितना बढ़े, वन ratio, और फोर से फाइव कितना बढ़े, वन ratio. तो आप हर तरफ देख पा रहे हो जो वन यूनिट का इंक्रीज होता है ये किसके इक्वल है, सिक्सटी रुपी के। Then find the CP of first and third article initially. पहले आर्टिकल का सीपी पहले कितना रहा था, एक यूनिट बराबर सिक्सटी, तो दो यूनिट टू यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो से गुणा करा दो भाई, वन ट्वेंटी आ जाएगा। अच्छा क्या बोला गया, थर्ड का प्राइस फोर यूनिट था ना, तो फोर का यूनिट की कॉस्ट कितनी हो जाएगी, टू फोर्टी। तो इस तरीके से आप सॉल्व करोगे तो आप इस चीज़ को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लोगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या था, ratio के तीन पार्ट थे, अभी तक दो पार्ट पे कर रहे थे, यहाँ तीन पार्ट पे है, और इक्वली आपको बढ़ता दिखाई दिया, ratio बिल्कुल बैलेंस था और आपने इसको सॉल्व कर लिया, ठीक है। तो कोई डाउट मेरे अकॉर्डिंग नहीं आया होगा, सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पर समझ पाए होंगे। ratio बैलेंस था, इक्वली इंक्रीज हो रहा था तो आपने उसको सॉल्व कर दिया, ठीक है। अब इसी पे क्या होता है, कई बार इक्वली इंक्रीज ये नहीं होता, इस तरीके से नहीं बढ़ता जैसे आपको दिया गया होता है। तो उस कंडीशन पे क्या होगा, उस कंडीशन पे आप लोगों को थोड़ा दिमाग लगाना है, ठीक है। क्वेश्चन मैं आपके सामने देखता हूँ ये क्या है, one two three five seven nine.
वन से फाइव थ्री, टू से सेवन फाइव एंड थ्री से, ठीक। ये क्वेश्चन देख लीजिए, ये क्वेश्चन आप खुद से करेंगे, अभी करेंगे और इसका आंसर कमेंट करके बताएंगे। जो अगली क्लास होगी वो मैं आपकी यहीं से स्टार्ट करूंगा। बोला गया है shopkeeper sells three article having CP in the ratio one three two three. देखिए बैलेंस नहीं है आपकी बार सीपी, तीन आर्टिकल है जिनके सीपी का ratio वन टू थ्री है। Price of each increased by one twenty, हर एक का प्राइस एक सौ बीस रुपये बढ़ा। The new price becomes, then the new ratio becomes five seven nine, नया ratio फाइव सेवन नाइन होता है। Find CP of second article initially, दूसरे आर्टिकल का प्राइस क्या था इनिशियली, पहले वाला प्राइस बताना है। तो क्या करूं, बता दूं, बता दिया जाए यार, बता देते हैं, ठीक है। आओ देखो, पहले क्या था वन टू थ्री, बाद में क्या होता है five seven nine, five seven nine, ठीक है। अब जरा देखो, आपके अकॉर्डिंग तो कह रहे हैं कि हर एक का प्राइस वन ट्वेंटी ही इंक्रीज हुआ है, लेकिन यहाँ पर क्या वन ट्वेंटी का इंक्रीज दिखाई दे रहा है? देखो ratio वाइज देखो, वन से फाइव कितना फोर ratio, टू से सेवन कितना, टू से सेवन दिखाई देता है आपको five ratio, and three to nine कितना होता है आप लोगों के लिए सिक्स ratio. तो ratio तो बैलेंसिंग नहीं है, तो आपको इस ratio को बैलेंस करना पड़ेगा। और बैलेंस करने का तरीका क्या है, आप इसको कहीं से भी बैलेंस कर लें जहाँ से आपको अच्छा समझ में आता है, ठीक है। आप किधर से भी कर लें, आप चाहें तो इन पहले दो को कर लें, जैसे इन दोनों को मैं करना चाहता हूँ, या आप चाहें तो इन लास्ट के दो को कर लें, इन दोनों को भी आप कर सकते हैं, और आप पहले और आखिरी को भी कर सकते हैं। समझने वाली चीज़ क्या है, मेन चीज़ ये समझो, एक को बैलेंस कर लिया ना, बाकी सब अपने आप बैलेंस हो जाएंगे। जैसे देखो यहीं से करते हैं, इस वाले सेकंड वाले से करते हैं, दो और तीन डिफरेंस कितने का, एक का, सात और नौ यहाँ डिफरेंस कितने का, दो का। बैलेंस करेंगे टू से मल्टीप्लाई करोगे तो टू से मल्टीप्लाई इधर भी, टू से मल्टीप्लाई इधर भी, और टू से मल्टीप्लाई इधर भी। अभी देख लो पूरा ratio बैलेंस हो चुका है, ये टू, ये फोर, ये सिक्स। अब देखो टू से फाइव कितना बढ़े, थ्री यूनिट, फोर से सेवन कितना बढ़े, थ्री यूनिट, एंड सिक्स से नाइन कितना बढ़े, थ्री यूनिट, बढ़ चुके हैं ना। तो आप ध्यान इतना रखें कि कई बार यहीं पे कभी भी क्वेश्चन ऐसा आए तो आप इस तरीके से करें, किसी भी एक को बैलेंस कर ले, बाकी अपने आप बैलेंस। तो थ्री यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, वन ट्वेंटी। क्या पूछा गया था, cost of second article initially, तो फोर यूनिट की वैल्यू पूछ रहा है भाई। सेकंड आर्टिकल की इनिशियल कॉस्ट कितनी थी, फोर यूनिट पूछी गई है। तो थ्री यूनिट अगर वन ट्वेंटी तो वन यूनिट कितना हो जाएगा, फोर्टी, ठीक है। तो फोर यूनिट कितना हो जाएगा, फोर्टी इंटू फोर वन सिक्सटी। तो ये हो जाएगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर। समझ पाए कि नहीं? अब इस क्वेश्चन को कई बार स्टूडेंट क्या करते हैं, बिल्कुल बेसिक वे में करते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं करना होता आप लोगों को, बिल्कुल बेसिक वे में नहीं करना है, आप इसको सॉल्व कर पाएंगे और अपना आंसर आप लोग यहाँ पर निकाल पाएंगे, ठीक है। बस तरीका ये लगाना है। कई बार स्टूडेंट भी ऐसा करते हैं, जो पहले पहले से पढ़ रहे हैं वो भी दिक्कतें करते हैं, आपको ये गलतियाँ नहीं करनी। किसी भी एक को बैलेंस करिए, बाकी जो होंगे वो अपने आप बैलेंस यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। बातें क्लियर हैं, समझ में आ रही हैं? चलो, तो ये इसका सॉल्यूशन पूरा पूरा दिया है, आपको नीड है नहीं। एक ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको यार क्या अपने आप लगा दोगे? देख लो टू थ्री फोर का ratio है, टू थ्री फोर का ratio है। और फिर एक वो क्या बोलते हैं कि हर एक क्लास में स्टूडेंट कितने आते हैं, ट्वेल्व स्टूडेंट। टू थ्री फोर का ratio पहले था, हर एक क्लास में आए ट्वेल्व स्टूडेंट, ratio बनता है एट इलेवन फोर्टीन। देखो बैलेंस है क्या, टू से एट सिक्स इंक्रीज, थ्री से इलेवन एट इंक्रीज एंड फोर से कितना फोर्टीन टेन का इंक्रीज। तो बैलेंस तो नहीं है, बैलेंस करो भाई। इधर देखो वन का डिफरेंस यहाँ से कर लेते हैं, और इधर कितना थ्री का डिफरेंस। तो वन को थ्री बनाने के लिए क्या करेंगे, थ्री से मल्टीप्लाई, तो पूरे में थ्री से मल्टीप्लाई होगा, इधर भी इधर भी और इधर भी। तो ये कितना हो गया ट्वेल्व, ये कितना हो गया नाइन और ये कितना हो गया सिक्स। अब सिक्स से एट कितना गया, टू यूनिट का इंक्रीज हुआ। नाइन से इलेवन कितना गया, टू यूनिट का इंक्रीज हुआ, और ट्वेल्व से फोर्टीन कितना गया, टू यूनिट। टू यूनिट हर तरफ इंक्रीज बराबर कितने के है, ट्वेल्व के, देख लो। तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सिक्स के। क्या पूछा गया है, total student in the classes in the beginning, शुरुआत में कितने स्टूडेंट थे। तो क्या करोगे भाई, देखो यहाँ पर ये कितना है सिक्स, यहाँ पर कितना है नाइन और यहाँ पर कितना है ट्वेल्व, ठीक है, सिक्स नाइन ट्वेल्व। भाई क्या हो जाएगा, छः और नौ कितना हो गया पंद्रह, पंद्रह बारह कितना हो जाता है आपके सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन, और ये क्या बन जाएगा ट्वेंटी सेवन इंटू सिक्स, ठीक है। सॉल्व कर लोगे, इसका आंसर आप लोगों को मिल जाएगा छः सत्ते बयालीस दो हासिल चार बारह चार सोलह वन सिक्सटी टू, ये इसका आंसर। इजी है बिल्कुल, तो आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, आंसर निकाल सकते हैं। देख लो भाई, क्लियर अच्छे से समझ में आया कि नहीं। बहुत इजी करके मैंने समझाने की कोशिश करी है, बुक में कंफ्यूज मत होना ऐसे क्वेश्चंस को लेके, बुक उठाना और क्वेश्चंस निपटाना शुरू कर देना, आप सारे लगभग क्वेश्चंस को कर पाओगे, ठीक है, जो भी इस टाइप क्वेश्चन होंगे तो इनको देख लेना। और क्वेश्चंस अभी आज की क्लास के लिए इतना ही है हमारे पास, तो क्वेश्चंस में आप लोग क्या करें, जितना मैक्सिमम प्रैक्टिस कर सकते हैं उतनी आप लोग मैक्सिमम से मैक्सिमम प्रैक्टिस करें, ठीक है। और क्वेश्चन जो कोई डाउट होते हैं तो उसको हमारे ग्रुप पे पूछ सकते हैं, फेसबुक ग्रुप बना हुआ है, फेसबुक पेज है, telegram चैनल है, अपडेट्स मिल जाएंगे और इन ग्रुप्स वगैरह पे आप क्वेश्चंस भी अपने पुट कर सकते हैं। सबके लिंक डिस्क्रिप्शन पे है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, और अच्छा लगा हो तो शेयर कर देना, और चैनल सब्सक्राइब कर लेना, अदरवाइज डेली वीडियोस नहीं मिल पाएंगे, ठीक। चलो मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक बाय।